जब तक तुम ऐसे नहीं हो गए कि तुम्हारे लिए मान या अपमान बिलकुल ही ओची, इर्रेलेवेंट और प्रासंगिक बातें हो जाएं तब तक अपमान निसंदेह कचोटना चाहिए कौन हैं जिन्हें अपमान न लगे तो भी कोई बात नहीं या तो हो कोई बिलकुल मुक्त कृष्ण जैसा, बुद्ध जैसा वो अपमान के पार हैं हालंकि जो सहज प्रतिक्रिया होती है वो वो भी देते हैं या फिर कौन होते हैं ऐसे जिन्हें अपमान नहीं लगता पत्थर और पशू एक पत्थर को तुम कितनी भी लाते मारते रहो उसको कुछ बुरा नहीं लगना उसके आत्मसामान पर आच नहीं आ जानी है इसी तरीके से जानवरों को भी तुम लात मार दो पत्थर मार दो वो शरीर की रक्षा के लिए तुम से थोड़ी देर के लिए दूर हो जाते हैं उनको बुरा लगता भी है तो इसलिए कि उनके शरीर पर चोट आ गई पर उनके भीतर ऐसी गौरव की कोई भावना नहीं होती उनके भीतर कोई ऐसी चेतना ही नहीं होती अपने प्रते कि उस पर चोट आए चोट आती भी है तो उनके शरीर पर आती है चेतना पर नहीं आती तुम उसको दुबारा पशुको रोटी दिखा दो वो लोट करके तुम्हारे पास आ जाएगा वो यह नहीं कहेगा कि तुमने थोड़ी देर पहले मुझे अब शब्द कहे थे या गंदी नजर से देखा तो इसलिए मैं तुम्हारे पास अब दुबारा लोट कर नहीं आऊँगा तो अपमान के प्रति बिल्कुल ही निर्पेक्छ हो जाने का अधिकार मैंने कहा या तो कृष्णों बुद्धों को है या पशुवों पत्थरों को है तुम्हारी इस्थित में जो लोग हो उन्हें तो अपमान का अनुभव करना चाहिए क्यों अनुभव करना चाहिए ध्यान से समझो हमारी जो संभावना है वो बहुत बड़ी है संभावना के तौर पे हम विराठ हैं अनन्त हैं तौर पोटेंशियली हम इन्फाइनाइट हैं तो जिसकी संभावना इतनी हो अगर वो छोटा जीवन बिता रहा हो तो ये बात उसे कचोटनी तो चाहिए ही न ये बात अपने आप में अपमान है कोई आकर के तुमको कड़वे बोल गंदे बोल न भी बोले तो भी जिन्दगी ही तुम्हारा अपमान तुम्हारी इंसल्ट कर रही है अगर तुम अपनी जिन्दगी को उस स्तर पर नहीं जी रही जिस स्तर पर जीने की तुम अधिकारी हो जिस स्तर पर जीने की तुम्हार उची से उची संभावना है, ये बात अपने आप में ही अपमान की है, कोई चाहे तुम से आगर के ये कहे चाहे ना कहे, तो देखो अपमान के मौके तो हमारे लिए वरदान भी हो सकते हैं, अपमान हमारा दोस्त भी हो सकता है, अगर वो हमें हमारी जिंदगी के यथार्थ स परिचित कराता है। आप एक छोटा जीवन जी रहे हो। और कोई ऐसी घटना घटी या किसी ने ऐसा कुछ कह दिया, कर दिया, जिसकी वजह से आपने अपमाने तनभाव करा। तो ये मौका तो खुद को देखकर बात को समझ कर बहतर बनने का भी हो सकता है। जो आपका अप आपमान कर रहा है, वो आपका दोस्त ही हो गया या वो इस्थिति जिसमे आपका अपमान हुआ है, वो इस्थिति आपके लिए लाव unbelievably हो गई। तो अगर किसी स्थिति में आपका अपमान हुआ बात बुरी लग रहे है तो वजह खोजो ना। पुछो अपने आप से कि मैं नीचा अनुभाव करा गया जैसे ही वज़े दिखाई पड़े कि ये वज़े थी कमजोरी मेरे भीतर थी खोट मेरी थी जिसकी वज़े से दूसरे को मौका मिल गया कुछ ऐसा कर देने का कि मैं अपमानित अनुभाव करूँ तो तुरंत अपनी खोट को हटाओ अपनी खोट को हटाओ ही नहीं मुस्कुरा करके उस वेक्तिका या उस स्थितिका शुक्रिया भी अदा करो कि तुम आते ही नहीं तुम मुझे पता ही नहीं चलता कि मैं भीतर से इतनी कमजोर हूँ मैं अपने भीतर इस तरह की बीमारी या शक्तता छुपाई बैठी हूँ और एक बार पता चल गया एक बार अपमान हो गया फिर कमर कसलो कि दुबारा नहीं होने देना है जिस चीज को लेकर के एक बार सर जुकाना पड़ा खरी खोटी सुननी पड़ी वो चीज अपने साथ दुबारा होने नहीं देनी है और वजह जरूर होगी बिना वजह तुम्हें किसी की बात कचोटेगी नहीं ऐसा नहीं है कि दूसरे ने इतना तीखा बाण मार दिया कि तुमको चुप गया न तुम्हारे ही भीतर कहीं कोई खोट थी जिसके कारण दूसरे की बात इतनी बुरी लगी अगर तुम जानते ही हो कि दूसरा जो बात कह रहा है वो बिलकुल वेर्थ है जूटी है बे मतलब है किसीकी बात अगर तुमें चुप गई है तो उस बात में कहीं कुछ न कुछ सचाई जरूर है और अगर दूसरा तुम्हें सची बात बोल रहा है भलाई कड़वे तरीके से तो तुम उसकी बात की सचाई का इस्तिमाल करो तुम कहो कि अच्छा हुआ मुझे पता चल गया अच्छा हुआ तुने आके मेरे सामने आइना रख दिया और आइना भी तुने वहां रखा जहां मेरी हस्ती में गंदगी थी कमजोरी थी ठीक वो चीज तुने मुझे प्रदर्शित कर दी अब मैं उसको सुध अच्छा हरोंगी अब मैं बेहतर हो के बहुतर लीए तूप मान तुम्हारा दोस्त हो सकता है अगर तुम कारण तलाश लो इसे वहां मुझे तो यूँ बुरा लग जाते नहीं कारण अगर तुम्हें दिख नहीं रहा है तो कारण खोजो, कारण मिलेगा जरूर, बिना कारण के कोई अपमानित अन्भाव नहीं करता, कोई न कोई भीतर जगह होती है कमजोर जहां बाहर वाला कोई चोट कर जाता है, बात समझ रही हैं, हवाएं बहती हैं, एक पेड़ पर लग कितने पत्ते, उसमें से कुछ पत्ते तूट करके उड़ जाते हैं, हवाओं को दोश दें, क्या, बाकी पत्ते क्यों नहीं तूट गए, जरूर उन पत्तों में, शाखों में, डालों में, पेडों में कमजोरी होगी, जो हवाओं के सामने तूट जाते हैं, गिर जाते हैं, हम उनकी बात क्यों न करें, हवाओं को दोश देने से क्या होगा, हवाएं तो बाहरी हैं, हमारा उन पर कोई बस नहीं, वो आज बह रही हैं, वो कल फिर बहेंगी, परसों फिर बहेंगी, हवाओं की शिकायत करने से क्या होगा, अपने आपको देखो, अपने आपको ऐसा बन कर रहा हो उसको अपना दोस्त मानना अगर उसने अपमान किया ही इसलिए है ताकि तुम जग जाओ उठ बैठो सचेथ हो जाओ ऐसे अपमान करने वाले को तो मुह मांगा दाम दे करके अपने पास ले करके आना संतों ने कहा है ना अगर तुमने पढ़ा हो दोहा निंदक नियरे राखिये आंगन कुटी छबाए ऐसे निंदक को तो अपने पास ले आओ जो तुम्हारे दोश निकाल ही इसलिए राए ताकि तुम बहतर हो सको वो दोश इसलिए नहीं निकाल रहा कि तुम्हें दुख दे जिन्दगी में जो तुम्हारी उची संभावना है तुम्हें उसके काबिल बना सके तो ऐसा कोई व्यक्ति अगर तुम्हारी आलोचना करता है या अपमान भी कर देता है तो उसको आदर ही देना उसको अपना दोस्त ही मानना जो तुम्हारा हितैशी होगा जो तुम्हारा वास्तविक दोस्त होगा वो घटिया काम में तुम्हारे बगल में नहीं खड़ा होगा वो तुम्हारा सबसे बड़ा निंदक सबसे बड़ा आलोचक होगा और जो तुम्हें अच्छा बोलता रहे बढियां बोलता रहे तुम् जब तुम अधिकारी हो कि कोई तुम्हें साफ साफ कड़वी बात बोल दे, तुम्हारे सामने हकीकत उगाड कर रख दे, उसको तुम अपना दुश्मन मानना ये मुश्किल पड़ेगा तुमको। सम्मान को अपमान को देखने का तुम्हारा नजरिया बिलकुल ही बदल जाएगा, तुम फिर ये नहीं देख रही होगी कि उसने मेरे साथ क्या कर दिया, फिर तुम्हारी नजर बस ये होगी कि मेरे साथ जो गुज भी हुआ है, उसका इस्तेमाल करके मैं बहतर कैसे हो जाओ अब तुम्हारी नजर दूसरे पर नहीं है अब तुम्हारी नजर अपनी बेहतरी अपनी तरक्की पर है اور जिसकी नजर लगातार अपनी बेहतरी पर होने लग गई वो जन्दगे में बहुत आगे जाता है